तो पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि CEO और यी घर जाने के लिए रेडी होते हैं और तभी CEO पुछता है यी को कि तुम दोनों एक दूसे के इतने क्लोस कैसे आ गए याने वो लिंग वाई और यी एक दूसे के इतने क्लोस कैसे हैं तभी यी बोलता है कि मुझे नहीं पता कि मैं इस बात को कैसे तुमें समझाओं करके लेकिन हम लोग बस नैशरली फ्रेंड्स बन गए करके तो CEO यी की तरफ आश्यर से देखता है तभी यी बोलता है कि तुम गलत मत समझना हम लोग कोई लवर्स वगरा नहीं है करके और तभी यी याद करता है कि कैसे उसको भी ऐसा लगा था कि लिंगवाई का बीहेवियर थोड़ा सा अजीब है करके लेकिन पिर जब उसने उसके ग्रैन्ट पैरेंट्स से बात करी तो उसको लगा कि ये बहुती सिंपल टाइप के लोग है और उसके ग्रैन्ट पैरेंट्स बोल भी रहते कि लिंगवाई के लिए याओ फैमली का जो लड़का है वो अच्छा रहेगा करके तो CEO थोड़ा सोच में पढ़ जाता है और बोलता है कि तुम लेकिन उसके काफी क्लोज थे करके तो यही बोलता है कि तुम भी तो मिस्कुइन के क्लोज थे तो CEO बोलता है कि ये बात लेकिन डिफरेंट है हम लोग वो मेरी sister और brother के समान हैं और वो मेरी business partner भी है करके तो यही बोलता है कि इसमें difference क्या है और वो यह भी बोलता है कि यह language जो है और मैं जो हूँ वो भी brother and sister हो सकते तो CEO और यही को तिर्शी नज़र से देखता है और फिर उसके बाद यही बोलता है कि यह सब बाते एकदमी बे तुकी सी है करके और वो बोलता है कि जहां तक मुझे याद है वहाँ पर CEO बोलता है कि जहां तक मुझे याद है कि तुम्हारी मॉम का नेम जो है सरनेम जो है वो भी ही है करके तो यह बोलता है कि हाँ तुम सही बोल रहो मेरी मदर का जो सरने में वो भी ही है करके तो CEO को याद आता है कि Queen ने कहा था कि यदि डंग से कोई भी चीज वार्क आउट नहीं होगी तो वो क्या कहते लिंग वाई की आंटी के पास चली जाएगी तरके तो CEO बोलता है कि यदि Link वाई की प्रेंड़ हो तो तुम यदि इसके प्रेंड हो तो और Mr. and Mrs. ही है वो लोग तो क्या तुम्हें थोड़ा भी इस चीज परवा नहीं है क्या तो क्या कभी तुमना ऐसा सोचा है कि जैसी वो ऐसे बोलता है वैसे ही बोलता है कि तुम कहना क्या जह रहे हैं और हम कूला सब्सक्राइट मेरी मौम का समय कि थोड़ा साइट मैंठी सब्सक्राइब ने भी थे, तो उन सब्सक्राइब करें इतना सब हो जान पूआ यसास default है कि आपकमों दोसे पारामें कभी मेरी माम में बात दोड़ाया गाता है और यदि उनका कोई होता तो क्या वो लोग मुझे देखने नहीं आते क्या कि हम लोग एक ही सिटी में तो रहते हैं और जब मैं चोटा था तब मेरे डैड ने बहुत बार खुशिस की थी कि मेरे ग्रैंड पारन्स और ग्रैंड मदर आएं लेकिन जब भी हम बात करते थे तो मेरी मदर जो थी वो बहुत ही सैड हो जाती थी तो मुझे लगता है कि शायद मेरे ग्रैंड पारन्स नहीं हैं और इसके लावा मेरी मा ने कभी भी मुझे उनके बारे में नहीं बताया और नहीं अपनी फैमली के बारे में कभी मेरी मदर ने मुझे बताया है करके तो सी य enjoy करते हैं यंग लोगों के साथ बात करना तो तुम basically बहुत कुछ जादा ही सोच रहे हो और CEO अपने मन में सोच रहा होता है कि ये कुछ ठीक सा फील नहीं हो रहा है मुझे इसके अंदर देखना पड़ेगा तब ही CEO बोलता है कि लिंग वाई जो है वो सिर्फ एक अकेली granddaughter है जाना चाहते हैं करके जिससे उसकी शादी उससे तै हो सके और साथ में क्या कहते हैं उनका रिलेशन फैमिली के साथ अच्छा होगा तो उनकी फैमिली भी बहुत जादा मजबूत हो जाएगी और इस बहाने लिंग वाई और मेरा जो कजन है उन दोनों की शादी हो सकती है तो यह वो इमेजिंग करने लगता है और सोचता है कि शादी और लिंग वाई की यह कुछ जोक जैसा नहीं है क्या वो दोनों एक दूसरे को जानते भी नहीं है तो इससे उनको क्या ही फाइदा और क्या ही प्रॉफिट होगा और फिर ऐसे में वो कैसे हैपी रह पाएंगे और तभी यह भी बोलता है कि यह तो फिर बैनेफिट के लिए ही लिंग वाई को मतलब यूज किया जाएगा तो CEO बोलता है तुम थोड़ा शान्त हो जाओ मैं जानता हूं मेरे कजन को और वो जो है वो सिफ दिखने में गुड लुकिंग है और डैंडी सा है और वो वैसे वी लिंग वाई के स्टैंडर से मैच नहीं एक खाएगा करके और तभी यह सोच रहा होता है कि कैसे लिंग वाई ने कहा था कि उसके और जाईड नरी लाइफ चाहिए जिससे कि वो उस लाइफ में हापी रह सके तो यह बताता है कि जो लिंग वाई है उसे एक सिंपल सी लाइप चाहिए जिससे उसके मन में जो भी रहेगा वो हमेशा कर सके और उसे किसी भी ऐसी चीज में इंवाल्व नहीं होना पड़ेगा जिसमें उसको इंटरेस्ट ना हो उसे एक्टिंग करना पसंद है तो वो एक्टिंग कर सकती है और अपना गुड वर्ग जो है लोगों के सामने प्रेजेंट कर सकती है और तभी सिय बुलता है कि हाँ तुम सही कह रहे हो सबी लोगों को लगता है कि ही फैमिली ने लिंगवाई को काफी स्पॉइल करके रखा है और उसे एक्टरस बनने दिया है लेकिन उन्हें ये नहीं पता कि लिंगवाई को खुदी आक्टिंग करना कितना पसंद है तभी अचानक CEO पूछता है कि क्या तुम्हें भी एक्टिंग करना बहुत पसंद है क्या यही काम है जो तुम अपने पुरी जिंदगी भर करना चाते हो तो यह सुचता है कि तुमने ये कोशन अचानक क्यों पूछा करके तो CEO बोलता है कि I am sorry पर मैं बस ऐसे ही तुमारा जो क्यारियर है हमेशा उसे जर्ज करता था और उसे मैं हमेशा रूरू के पॉइंट आफ यू से देखता था करके लेकिन मैंने कभी तुम से तुम्हारे ड्रिंग्स के बारे में नहीं पूछा मैं कहले बहुती ज़्यादा selfish था जो मैं सिफ अपने बारे में और रूरू के बारे में सोचता था तो यह बोलता है कि मैं तुम्हें समाज सकता हूं तो क्योंकि मैं एक time पर बहुती ज़्यादा वरी करता था और एक दिन मैंने सोचा था कि मैं एक biggest star बन जाऊंगा और मैं रूरू को protect भी कर सकूंगा और मैं उसे हर तरीके के trouble से दूर रखूंगा और उसको एक healthy environment और एक healthy life दूंगा जिससे वो बड़ा हो सके लेकिन फिर बाद मैं ऐसा हुआ कि मुझे simply पता चला कि मैं बहुत जादा ही उस time पर सोचता था और यह मेरे लिए impossible है कि मैं एक big star भी बन सकूंगा मैं तो बस daydreaming करता है तो दिन में सपने देखता रहता हूं लेकिन जो भी हो मैं acting करना चाहता हूं और मैं एक बहुत अच्छा good actor बनना चाहता हूं यह बोलता है कि ऐसे तो मैं बहुत अच्छा और talented actor नहीं हूं अच्छा और में चाहता हूं कि दुनिया मुझे याद रखे करके तो CEO यह की बात सुन रहा हूं और CEO यह बताता है कि मैं चाहता हूं कि लोग मुझे प्यार करें और मुझे recognize करें और जब मैं मरूँ तो मैं अपने footprints यहां पर छोड़के चल जाओं जिससे मेरे मनने के बाद भी लोग मुझे हमेशा याद करें CEO बहुत उससे गंबिता से यही की सारी बाते सुनता है और फिर सोचता है अपने मन में कि अब उससे CEO को support करना चाहिए यहीं बोलता है कि शयद मैं बहुत जादा भी बोल रहा हूं और एसे कहके Sorry कह देता है तब यहीं बोलता है कि मैं तुम्हें support करूंगा եाher कि अजब को समझ मेंने हात अकि अचैनक ऐसा कि वह बोल रहा है फिर भी वो बोलता है कि क्या तुम वाकरी में मुझे समझ सकते हो क्योंकि मेरे मॉम एंड डैड जो थे उनको मेरे उपर कुछ जादा फेथ नहीं था और तभी क्या होता है गाड़ी को बंप सा लगता है और यही CEO के उपर गिर जाता है बात कहते कहते तो CEO को समालता है और फिर उसके बाद है कि आज के बाद मैं तुम्हें सपोर्ट करूँगा अपने पूरे दिल से तुम्हें सपोर्ट करूँगा और मैं तुम्हारे उपर अच्छे से लाइट की तरह तुम्हारा क्यारियर वेरियर सब चमका दूँगा और तुम्हारा जो क्यारियर का रोड है वो बहुत ही अच्छा भी है और तो तुम्हें जो भी है सिर्फ तुम्हें अपने ड्रीम्स पे फोकस करने की जर्वत है और किसी चीज की चिंता करने की जर्वत नहीं है और अब से मैं तुम्हें कभी भी एक्टिंग करने के लिए र दिखाते हैं कि दूस्य दिन सब लोग Phoenix में बैटे होते और ही यून यह यून कह रहे होते हैं कि और अब तब ही रियालिटी में वापस आता है और वो पूछता है कि हां क्या हुआ तो महां पर देखते कि सब लोग मीटिंग में बैटे हैं और वो बताते हैं कि जो एक्सिडेंट वाला पार्ट था सीन 3 में वो कैसा है करके स्पेस ट्रैवल में तो फटा-फट यही स्पेस ट्रैवल की बुक को उठाता है और पढ़ने लगता है और सारे के सारे लोग मीटिंग रूम में यही को तिर्ची नजर से देखने लगते हैं और तभी लिंगवाई सुष्टि है कि कल रात को इसे अच्छा रेस्ट नहीं मिलाता क्या क्या कि आज अपने ही ख्यालों में खोयावा है और तभी सब लोग यही की तरफ देखते ही चले जाते हैं और तभी वह बोलती है लिंगवाई डिरेक्टर को कि डिरेक्टर हम एक स सोटे से ब्रेक की जरुवत है तो हम लोग क्या है ब्रेक लेंगे तो हम वापस से तरो ताजा हो जाएंगे और हम फिर फटाफट सारा काम जल्दी-जल्दी करेंगे तो डारेक्टर ली बोलते हैं कि मेरे एससिस्टेंट ने अभी तो फूट एंड मिल्ट्री भेज आथा करे तो हम लोग ब्रेक लेते हैं और क्या कहते हैं रिफ्रेश्मेंट करके आते हैं और फिर स्क्रिप्ट करेंगे करके तो जो डारेक्टर ली होते हैं वो बोलते हैं तो यह जो लड़का होता है हमारा एक्टर होता है वो बोलता है कि डारेक्टर ली जो है फिर से ऐसा कर रहे हैं और यह जब56 क्म क्हितें लगटे हैं यह मेशा से अईसा ही लगते हैं कि वह बहुत ही कि इस्टिक्ट हो जाते हैं। और वह ब्लक्ल भी जीरोस इंपैथी दिख आता है लोगों को। इनकी जो परसनालेटी है वह इसी टाइब की परसनालेटी हो इसी अपसें माइन्ट हो सकता है इतने इंपोर्टेंट जब काम और मीटिंग चल रही होती है तो तब ही लिंग वही आती है पुछती के तुम टायट हो या तुम्हें सिक्ट फील हो रहा है क्या तो यह बुलता है ऐसा खुछ लिया है और मैं बस कुछ सोच रहा था जिसकी चीर अप हो जाओगे और इससे क्या होगा यदि तुम अपने आपको ठीक से पुल अप नहीं कर पाओ तो मैं डायरेक्ट डी को और नहीं रोप पाहूंगा तो यह बोलता है नहीं नहीं कोई बात साथा हूं मैं ठीक करूंगा और वह बोलता है कि मैं थोड़ी के लिए पह आजाना जादा लेट मत करना तो यह बुलता है ओके यह अपनी चाय के साथ आगे बढ़ता है और सोच रहा होता है बैटके कि क्या जो फैंक जिया होता यह उसी का फॉल्ट है यदि उसने ऐसी सब वियर्ड चीज़े बोली नहीं होती तो मैं ऐसा कुछ सोच नहीं रहा होता और क्या कहते है उसने यह सब तहां इतने अच्छे शब्द करें जिसकी वज़े से मेरा ध्यान जो है और काम में भी डिस्ट्रेक्शन हो रहा है करके और इन सब की जड़ जो है हो सीओ है और यह मुझे लगता है कि जो सीओ है वो नहीं चाहता कि मैं एक्टर बनूं तब व टीवी इंडिस्ट्री में इंटर्टीनमेंट इंडिस्ट्री में लेकिन तिर भी तुम कुछ भी नहीं हो और तो तुमारा जॉब भी अंस्टेबल है और तो फिर यह आखिर का सीओ अचानक मुझे क्यों सपोर्ट करना चाता है यह सब बाते यह के दिमाग में चल रही क्या मैंने कुछ गलत सुनाता तो यह को एक्चली कन्फूजन लग रहा होता है वियर्ड भी लग रहा होता है क्योंकि ऐसा सब कुछ पहले सीओ ने कभी कहा नहीं था और तभी यह सुचता है कि मैंने उसे ऑनलाइन भी देखा था सर्च किया था जब हम पहली बार मिले थे तो मुझे यही पता चला था कि हम मैं और सीओ जो हैं वो डिफरेंट वर्ल्ड के हैं मतलब कहां सीओ इतना रही इस और सब कुछ उसका इतना अच्छा और कहां यह जिसका इतना स्ट्रगल चल रहा है और यदि रूरू के लिए नहीं होता तो शायद सीओ कभी आता भी नह करना ही हम लोगों के जो पात्स हैं वो कभी क्रॉस करते और तभी ही सुचता है कि मैंने बहुत सारे डिटेल्स को नेकले किया है और मुझे दी मैं रॉंग नहीं हूं तो लिंशी जो है वो भी बाई कंपनी का ही है और जिस तरीके से वहां के लोग हैं उन्हें देखके सी यो के भी रिलेशन्शिप बाई कंपनी से बहुत अच्छे है साथी वो यह भी सुचता है कि सी ओने इस जो स्पेस वाली स्पेस ट्रावर वाली मूवी है उसमें सी ओने भी इंवेस्मेंट किया है क्या मेरे लिए अस्ता भी उसकी चाय उसके गले से नीचे उतर जाती है और वो सोचता है कि उसे जादा नहीं सोचना चाहिए और उसे सोचना बंद करना चाहिए क्योंकि पिछली बार जा मैं सोच रहा था तो मैंने लिंगवाई के बारे में गलत सोच लिया था तो मुझे कुछ जादा सस्पीशियस नहीं होना चाहिए इन लोगों को लेके और यहाँ पर सिब एक ही आत्मी जो मेरी मदद कर सकता है और वो जो है वो रूरू है और क्योंकि मेरा और रूरू का बॉर्ण जो है वो बहुत ही अच्छा बॉर्ण है करके वो रूरू को याद करने लगता है और तभी सोचता है कि यदि CEO Rooroo को ले जाएगा मेरे पस सिफ PHORS से तो मेरे पस तो कोई चांस ही हमी रहेगा Rooroo के साथ रहने का वो अभी भी यही सोचता है कि CEO शायद Rooroo को उस से छीन लेगा और फिर उसको याद आता है कि वो पहले क्या सोच रहाता और वो सोचता है कि उसमें कभी पहले CEO को रूरू को ले जाने भी नहीं दिया था और मैं चाहता हूँ कि मैं CEO और रूरू को अपने साथ ही रख हूँ और इसी वज़े से हम लोग साथ रहने लग गए और हमारा रिलेशनशिप वीर्ड भी होता चला गया तब ही दिखाते हैं दूसरी तर्फ कि CEO का जो मैनेजर है वो आता है और बोलता है कि इन्वेस्टिगेशन की जो रिजल्ट्स थे वो मैश नहीं हो रहे सेकंड यंग मास्टर जो ते वो यह इंटरनेट में जो अपवा फैली थी उसमें शामिन नहीं थे तो CEO देखने लगता है कि यदि सेकंड यंग मास्टर नहीं थे तो किसने इंटरनेट पे अपवा फैलाई थी तो मैनेजर बोलता है कि आप खुदी देख लीजिए यह अपवा एक्चली मिस्वाई नहीं फैलाई थी और आपके पीट पीचे फैलाई थी तो CEO को बहुत ही यदर शॉक लगता है कि कैसे मिस्वाई ऐसा कर सकती है करके कि खुदी अपवा फैला रही है पर क्या होता है दूसरी दर दिखाते है कि जो ग्रैंट फादर हो हॉस्पिटल में और बोलते कि जो भी बात है जो भी रिजल्ट मेरी है वो तुम मुझे साफ साब बता दो तो आता है और बताता है कि अपके रिजल्ट क्या है तब और एप आपने ऐसिस्टें को ब्लते कि तुम थोड़ा बाहर जा के खड़े हो तो ऑसिस्टेंट भार जाने के लिए जाता है दरवाता ऊब सब्सक्राइब 500 कर देता है और डॉक्टर जो है प्रद पादर के साथ बात करने लगता है और बोलता है कि आपको हॉस्पिटल में रहना पड़ेगा तो डॉक्टर बोलता है कि आपका जो कैंसर है वह रिलैप्स हो गया है और यह सुनके हमारे ग्राइंट फादर को बहुत ज़्यदा शॉक लगता है और उनका मुझ खुला का खुला रह ज देखता है कि यह वाकी में जो इतने भी सारे यूमर्स फैले थे उसके पीछे जो था वह वाई-वाई का ही हाथ था लेकिन वह ऐसा क्यों करेगी सीओ ऐसा सोचता है और ऐसा करने से तो सिफ उसी की बेज़ती होगी तो मैनेजर पुछता है कि बॉस हमें क्या करना चाहिए जिस्तिती में तो उनका जो बहुत से मतलब सीओ है वो बोलता है कि मुझे नहीं बता कि यह सब करने का वाई-वाई का क्या ही परपस है करके और सीओ बोलता है कि लेकिन जो भी वाई-वाई ने किया उसमें मैं और क्वीन जो है वो इन्वाल्व है तो मैं इस चीज को पास ória कि मैंनेजर तो मैनेजर थोड़ा तो मैनेजरी जो एकि हम्सारकि अवेल है कि हमें जो हls से weather data करना। सब्सक्राइब Confirmation Zone आप जो नहीं है तो जो नहीं चलने चाहिए तो CEO बोलता है कि लेकिन कभी ईसाथ करने वाले कोई थार्ड लखो करने के लिए loaf bonnet के लिए और फिर यह भी बताता है कि आपने हमेशा उसको बहुत सारे एक्सपंसिब गिप्स भी दिये पार्टी इसके बाद तो हो सकता है उसने आपको गज़त समझ लिया हो तो सीयो बोलता है कि लेकिन ये तो हमारे बीच का ट्रेड था और हम इस बात से पहले ही तैयार हु देता था तो इस तरीके से हम एक बहुत हो कुछ भी और नहीं करते हैं कि ये कैसे मिसंदरस्टैंडिंग हो सकता है और ये ये यह वाई-वाई भूता है क्यों क्यों गया जो बारे मेर नहीं जानता तो मैनेजर बोलता है हाँ कि जो वाई वाई है वो हर जगा यही बोलती फिरती है कि मैं CEO की गल्फ्रेंड हूं और ऐसा कहके कि वो काफी रिच फैमिली से के लोगों से भी मिली और उन लोगों में वो इन्वाल्व होती चली गई और उन्सकी जो बेस्ट फ्रेंड है वो याओ है करके और वो शॉपिंग वगर और डीनर भी मिस याओ के साथ काफी समय तक करती है और काफी सारा अपना समय वो अपर क्लास के लोगों के साथ पार्टी इसमें बिचाती है और इसे सब वो जो कर रही है वो आपी का नाम दे के कर रही है गर तो मैनेजर बूलता है कि लेकिन ये सारी जो little problems है वो आपके और Wowai के बीच की personal problem है और इस में मैं और brasile जिन्ग कुछ कर नहीं सकते है और हमने आपके matter में इंटर्फियर करने के बारे में कभी सोचा भी नहीं और तभी CEO को याद आता है कि कैसे मुमू ने कहाता कि वो जो लड़की है वाई वो दिखती वर ओबीडेंट है लेकिन उसके जो एमबिशन्स है मतलब उसकी जो मात्वकारशा है वो बहुत ही जदा ऊची है और वो जो है ह कि मैं पूम्हां wonders असुचा ही नहीं था और मैंने कभी ऐसा एपकड क्ग्रसा नहीं गया था कि कोई एसा भी कर सकता है और तभी ओब वो बोलता है कि तुम्हें काम करो Professor Yin को फोन करो और मेरी उनके साथ मीटिंग फिक्स करो अब क्या होता है कि हॉस्पिटल का सीन दिखाते हैं कि जो ग्राइन फादर होते हैं वो अपने असिस्टेंट से बात कर रहे होते हैं और असिस्टेंट बोल रहा होता है कि क्या आप अपने घर में किसी को यह बारे में बताना नहीं चाहते हैं क्या आपकी बीमारी के बारे में क्या अपने ग्रैंटसन को भी नहीं बताना चाहते हैं क्या तो जो यह ग्रैंटफादर होते हैं वो बोलते हैं कि इसमें इतना सब कुछ बड़ा सा क्या है जो किसी को बताना इस नो है बिग डील करके अ ठीकी ठीक लग रहा है जादा पूरा नहीं लग रहा है और फिर से वो लियो को वापस बाहर भेज देते हैं और लियो भी वापस चला जाता है तब ही डॉक्टर बोलता है कि जो ट्रीटमेंट प्लान है वो हमें डिसाइड करना पड़ेगा और जो आपकी सिच्वेशन है वो अंडर भी जाना पड़ सकता है करके क्योंकि आपका कैंसर जो है वो इस्प्रेड हो रहा है तो जो हमारे ग्रैंट फादर होते हैं वो सुचते हैं कि अब उनके पस और ज्यादा समय नहीं बचा है तो डॉक्टर कुछ बोलता है नहीं है और बोलता है कि आपको आपका प्रवास हो जाते हैं और उनके मन में बहुत सारी बाते चलने लगती हैं और तभी डॉक्तर बोलता है कि आपको रेश्ट अच्छा से करियो और ऐसा करके चले जाते और grandfather जो है वो एक बड़े से hospital बैट पर बैठे होते हैं और सोच रहे होते हैं deep thinking में होते हैं और सुछते हैं कि क्यों ऐसा उनके साथ क्यों हो रहा है और मैं तो पहले ठीक हो गया था लेकिन अब फिर से मेरे साथ ऐसा क्यों हो रहा है और मुझे इस pain से क्यों वापस सफर करना पड़ रहा है और वो सुछते हैं कि वापस मुझे cancer क्यों हो रहा है और वो बार बार एक ही सवाल करते हैं कि क्यों हो रहा है क्यों हो रहा है करके और तब ही वो अपने बिस्तर में चुपचाप लेट जाते हैं और तभी उनके मन में इच्छा होती है कि वो उस बच्चे को देखें और ये बच्चा कोई आ नहीं डूरू होता है जिसको तो देखना चाता है और वो बोलते हैं कि मुझे जिंग्यााओ के बच्चे को देखना है गर्ते है और तबी रूरू का भी सीन दिखाते है कि रूरू कैसे अपनी डुकी के साथ बैटा होता है और गेम्स खेल रहा होता है और तभी दिखाते हैं कि दो गरम-गरम प्याले चाहे के रखे होते हैं और एक unexpected guest आता है और ये कोई और नहीं होता है ये हमारे CEO ने जिनके साथ Professor के साथ meeting fix कराई थी ये वही होते हैं तो Professor पुछते हैं CEO को कि आपका यहां आना कैसे हुआ है और तुम ने मुझे कहा कि Queen को भी invite करो और तुम ही ने उसको actually invite करने के लिए कहा था करके तो तुम लोग basically मेरे साथ क्या ही hide and sick का game खेल रहे हो करके तब ही CEO बहुत सारे रिपोर्ट्स निकालता है बोलता है कि Professor आप यह सारे रिपोर्ट्स को देखो तो Professor बोलता है कि अरे तुम क्या मजाग कर रहे हो मेरे साथ और कि तुम दोनों relationship में हो मतलब queen और तुम relationship में हो तो अब मुझे क्या ही देखना इस रिपोर्ट में और लेकिन यदि तुम लोग relationship में हो तो मुझे तुम को red pocket देना ही पड़ेगा और red pocket याने gift जैसा ही है इनके culture में तो CEO बोलता है कि अरे प्रोफेसर पहले पढ़ तो लीजिए इसमें क्या है इन सब के बारे में हम बाद में बात करेंगे करके और तभी जो हमारे प्रोफेसरे वो पढ़ते हैं और बोलते हैं कि why why जो है वह भी यहाँ पर छोड़ी दिल में इस्टोरी तो सुनी ही होगी एक farmer और वाइपर की, अजलब किसान और वाइपर की स्टोरी तो सुनी होगी, और मैंने कितनी बार वैवाई को मदद किया है, और उसकी college की fees और उसकी studies का خर्चा उठाया है, लेकिन उसने देखो मेरे साथ कितना सारा trouble creator कर दिया है, और उपर से वो ये भी claim कर रही है कि वो मेरी girlfriend है और इतना ही नहीं उसने कई लोगों को पैसे देके posters लेके internet पे rumors भी फैलवाए हैं तो क्या आप imagine कर सकते हैं कि मुझे कैसा feel हुआ होगा मेरा reputation कितना खराब हुआ होगा और यदि किसी को मेरे personal information के बारे में पता चलेगा तो कैसा लगेगा तो जो professor बोलता है कि क्या ऐसा हो सकते हैं कि ये misunderstanding हो तो CEO बोलता है कि professor मैं जानता हूँ कि आप talented लोगों की बहुत ज़्यादा value करते हो लेकिन ये जो वाईवाई ने किया है ये person की personality है ये उसका talent नहीं है और जो person होता है उसकी personality जादा matter करती है तो मैंने उसके लिए इतना सब कुछ किया लेकिन फिर भी उसने मेरे साथ ऐसा धोगा किया और मुझे नहीं लगता कि मुझे ऐसे wiper को अपने side में रखना चाहिए और ये कोई एक अच्छा idea होगा तो प्रोफेसर विचारा सोचने लगता है कि अब क्या ही होगा और प्रोफेसर बोलता है कि ये बहुत ही जादा serious exam है और मैं इस पर decision सिर्फ एक side की story सुनके नहीं करूंगा मुझे वाई वाई से confirm भी करना पड़ेगा तो CEO बोलता है कि प्रोफेसर सिर्फ दोई option है और आप यदि मुझे पर trust करते हैं तो मैं बोलता हूँ आप उसको बोलिए कि वो policy drop हो जाए और ये matter को आगे फिर मैं नहीं बढ़ाऊंगा और यदि आप मुझे पर trust नहीं करते हैं तो आप उसके side में जाके खड़े हो सकते हैं और मैं उसको sue करूंगा करके और मैं उसको सारे penny जितने भी अस तक मैंने उसके उपर खचा किया वो सब उसको return करना पड़ेगा मेरके तभी वाईवाई आ जाती है और वाईवाई यह सब सुनती है और फिर उसका मुझ खुला का खुला रह जाता है करके वाईवाई आते से सुनती है कि कैसे CEO बोल रहा होता है कि यदि वाईवाई ने college नहीं जोड़ा तो वो action लेगा उसको sue कर देगा वाईवाई बोलती है जिन याओ तभी CEO और प्रोफेसर दोनों पलड़ के देखते हैं और वाईवाई बोलती है कि मैं यह explain कर सकती हूँ तभी प्रोफेसर बोलते है कि हाँ ठीक है जिन याओ तुम वाईवाई को एक chance तो अपने आपको explain करने का और हो सकता है कि एक मिसंडेस्टेंडिंग है और फिर प्रोफेसर वाई-वाई को अंदर भुलाते हैं और गईवें अंदर जाती है और पोलती है कि मैं तुम्हें कोई माम नहीं पहुंचाना चाहती थी मैं सिर्फ तुम्हारा इंटेंशन चाहती थी और तुमने मेरे से इत्ते समस्य कांटेक्ट नहीं किया था तो मैं ज़रा थोड़ा वेकारी सीली सा बेहेव कर रही थी और यदि मैंने सुचा कि यदि मैं ऐसा सब करूंगी तो तुम मुझे नोटिस करोगे और इसे लिए मैंने ये सब कुछ किया और मुझे नहीं बता था कि ये सब तुमको इतना इफेक्ट करेगा और तबी सीयों बोलता है कि लेकिन जो रियूमर्स तुमने फैलाए थे और उनके साथ तुमीने कैसे डील करना है इसका आइडिया मेरे मैनेजर को दिया था करके और उसके बाद याओ का जो पोस्त था वो तुम कैसे एक्स्प्लेइन करोगी क्या वो इसले नहीं था क्योंकि तुमने उसको कहा था करके और एकॉर्डिंग तु इन्वेस्टिगेशन मुझे पता चला है कि तुमने क्या कहते हैं पोस्टर्स भी खरीदे थे और कुईन को इंटरनेट पे अटेक करने के लिए भी तुमने उनको पैसे दिये थे करके और तुम कहती हो कि मैं अपने आपको ही इंटरनेट पे सेलेंडर कर रही थी और जिससे मुझे आटेंशन मिले तो तुम मुझे बताओ तो इसमें यदि तुम सब कुछ अपने आपके लिए ही कर रही थी तो इसमें क्वीन कैसे शामिल हो गई तो वाई बोलते हैं कि मैं याओ को बहुत अच्छे से जानता हूं तुम से भी अच्छे से जानता हूं और हम दोनों ही जानते हैं कि याओ किती डम सी है वो यह सब नहीं कर पाएगी और तब इसी हो बोलते है कि इसमें कोई प्राब्लम नहीं है यदि तुम्हें अपनी गलती है एड्मिट नहीं करनी है तो बर मेरे जैसा कहा वैसा करो तुम जा सकती हो करके और यदि तुम कॉलेज छोड़ देती हो तो मैं कुछ भी गरज जो है तुम्हारे के लाफ लेके नहीं बैटूंगा तो ना वाई वाई बहुत पैनिक करने लगती हो बोलती है कि तुम ऐसा नहीं कर सकते और मैं अपनी डिग्री जो है वो यहां बीच में आते में नहीं छ सकते हैं तुम मेरे फैमली वालों को भी नहीं जानते हो तो मैं क्यों इन सब चीजों के लिए मतलब अपना कॉलेज छोड़ूंगी और वो बोलती है कि मुझे प्रोफेसर यहन ने भी यह कहा कि यदि मैं अच्छा पढ़ूंगी तो मेरा पोस्ट ग्रेजूएट का भी डि वाई की ग्रेड खुर अच्छे आएंगे तो वह प्रोफेसर सूच रहे होते कि किसी तरह सीयो जो है वहाई को माप कर दे और उसको आगे पढ़ने लगे और तबी सीयों बोलता है कि प्रोफेसर अब दो चीजों को मिक्स नहीं कर सकते और अदि मैंने उसके साथ मैंने इस इस चीज़ करने में तो यह एक अलग बात है और यह किसी को ऑफन कर दे यह एक अलग बात है और इसी को अपना जो फोकस है अपने स्टेडिस पर करना चाहिए था ना कि गलत काम करने में और दूसरों को हाम पहुचाने में अपना फोकस करना चाहिए था और जो जैसा करता है उसे उस चीज की responsibility और consequences को भोगना परता है तब ही वाई वाई चलाने लगते की यह मेरा fault नहीं था इस सब के जिम्मेदार जो हो तुम हो तुम्हारी वज़े से यह सब हुआ है और तुम ही थे जिसने मुझे इस दूसरे type के world में लेकिया मतलब यह एश राम लगजीरी वर्ड जो है वो CEO की वज़े से ही वाई वाई ने दिखा था और वो बोलती है कि जो चीजे मैंने कभी नहीं देखी थी वो चीजे भी तुमने मुझे बताई और इसे लिए मैं जो हूँ भाटक सी गई थी आश राम की जिन्दगी में मैं अपनी स्टेडी में फोकस करना चाहती थी लेकिन फिर भी तुमने इतने सारे लोगों से मिलवाया अच्छी सोसाइटी में आई मैं तो मेरा ध्यान हर जग़ा पे भटकने लगा और याओ जैसी रिच गर्ल भी है तो मैं उन लोगों के साथ बात करने लग गई और उन्हों के बीच में उठने बैठने लग गई और अब मैं खुदी नही जानती की मैं आखिखाओ कैसी गई हूँ और यह वोग यह भी कोलती है कि उन लोगों को सब कुश मिलता है और वो बाई बार्थ ही उनको सब कुछ मिला होता है तो फिर मुझे क्यों इतनी मेहनत करनी पड़े और मैं क्यों इतना स्ट्रगल करूँ और तभी CEO वाई वाई की सारी बाते सुन रहा होता है और तभी वाई वाई थोड़ा सा ड्रामा करने लगती है और प्रोफेसर भी वाई वाई को देखने लगता है तभी CEO बलता है कि लेकिन इसका मतलब नहीं है कि तुम किसी को हर्ट करो और ऐसा कहके वो वाई वाई के ज़स पास पहुँचता है और उससे अपरोच कहता है और जाने की तैयारी में होता है वो वाई वाई को कुछ खास देखता नहीं कभी वाई वाई सीयो के जैकेट को पकड़ लेती है और अपने अब को फिर से एक बार एक्स्प्रेंट करने की खोशिस करती है और बोलती है कि मैं जो हूँ वो कुई इन से जैलस थी इसलिए मैंने ऐसे सब किया अब इतना सब करने के बाद वो जिन याओ को बोलती है ने सीयो को बोलती है कि मैं तुमसे प्यार करती हूँ और मैंने ये सब जो किया वो इसलिए क्योंकि मैं तुमसे प्यार करती हूँ उसी यह बोलता है कि तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था तुम बहुती ज़दे ग्रीडी हो और तुम क्या हो कि मुझे नहीं प्यार करती हो तुम सिर्फ पैसो को प्यार करती हो तो जो भी तुम्हें पैसा देका तुम उसी को प्यार करने लगोंगी तो वाई वाई बोलत कि मैंने किस टाइप का लाइफ जीया है करके मेरी मॉम यंगर ब्रदर और ये लोग जो हैं वो मेरे से हमेशा पैसा मानते रहते थे तो तुम्हें मुझे मददी करना पड़ेगा तो सीओ बोलता है मेरे पास कोई वज़े नहीं है कि मैं तुम्हें मदद करूं करके वाई वा का रोना छूट पड़ता और वाई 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 जो जो से रोने लगती है और फिर उसके बाद दिखाते हैं कि वाई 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 बोलती है कि वो गलती उससे गलती हो गई करके वो फूट फूट के रोने लगती है तब है प्रोफेसर बोलते हैं कि वाई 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 तुम क यह जो वाई वाई है वो बहुत कुछ से गुजरी है और इन सब के जिम्मेदार कहीं न कहीं मैं भी हूँ और यह भी हो सकता है कि वो किसी भी प्रकार का इन इंटेंशन नहीं रखती हो लेकिन CEO फिर भी टस से मस नहीं होता है और वो बोलता है कि प्रोफेसर मैंने आपको क्लियर कर दिया था कि इसके पास दो ही आप्शन है अब बोसे यही दो आप्शन चुनने पड़ेंगे और वो बोलता है कि आप लोग टाइम दीजिए और इसके बारे में सोचिए तब ही ऐसके कि CEO बोलता है कि मुझे जाना पड़ेगा मुझे बहुत सारे काम है तो Excuse me ऐसके कि वो चला जाता है और वाई वाई प्रोफेसर के साथ खड़ी होती है दूसरी तब दिखाते है कि रात हो चुकी होती है As usual और रूरू जो है वो खाना खा रहा होता है और तब ही बोलता है कि तुम्हें वेजिटेबल्स खाने की जरुरत है क्योंकि अदि तुम्हेजिटेबल्स खाओगे तो तुम इससे बहुत ही स्ट्रॉंग बनोगे और तब ही रूरू बोलता है कि लेकिन यी तो वेजिटे बाइस बुलता है कि जो बड़े लोग होते हैं उनको वेजेटेबल खाने की जरुरत नहीं होती है और मानी मानू से गिल्ट भी पील हो रहा होता है कि वो कैसे विकल सा विकार सा रीजन दे रहा है करके यहीं बोलता है कि इसी रहे तुमें जादा वेजेटेबल खानी होगी जिससे कि तुम चल्दी से ग्रो कर सकों तो रूरू ओके कहा देता है तब इसी यहीं भी अपनी प्लेट लेके बैठता है खाने की लेकिन उसका फोन बजने लगता है और उस फोन में रिखहे रहेता है कि यह फोन ड्रेंटपा का आरा है और तबि सीयों इकदम से सीर्योस हो जाता है और इदर पर रूरू को यह खाना खिला रहा होता है और रूरू ब привker चाता है चाउ से खाना खा रहा होता है और जब वो खाना खा चुका होता है तो यही रूरू की तारिफ कता है कि वो एक गुड़ बॉय है और इधर CEO शौक पर शौक हो रहा होता है कि क्या हो रहा है तभी यह रूरू और यही भी सुस्ते की अखर क्या हो रहा है और रूरू जुए बड़ी बड़ी आंके करके देख रहा होता है, फिर एकड़म से रोना चूच जाता है , और तभी यह पुछता है कि क्या हुसकि रूरू रोने लगता है, बता yine है कि उसमें खाना खाते हुए अपनी जूप काट लिए झाल